देखिए, मैं आज आपको माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के जो दो कारनामे हैं, जिन्हें देश के विकास के लिए उन्होंने बनाया है, बताया है, और अगर ईमानदारी से कहूँ तो लोगों को गुमराह किया है, उन दो कारनामों के विषय में आपको बताना चाहता हूँ, जिन्हें विकास का बहुत बड़ा माध्यम माननीय मोदी जी लेके चल रहे हैं। उसमें एक है नोटबंदी और दूसरा है जीएसटी। तो पहले नोटबंदी के लिए ले लेते हैं। नोटबंदी करते समय माननीय मोदी जी ने चार बातें मुख्य रूप से बताई कि नोटबंदी हम क्यों कर रहे हैं। एक बात उन्होंने बताई कि नोटबंदी से जो काला धन है वो काला धन खत्म हो जाएगा, बाहर आएगा। नंबर दो, नोटबंदी से आतंकवाद बंद हो जाएगा, आतंकवाद को खत्म किया जाएगा, क्योंकि उनका मानना यह था कि जो आतंकवादी हैं वो हमारे ही पैसे का इस्तेमाल करते हैं, नकली नोटों का इस्तेमाल करते हैं, और जब नया नोट आ जाएगा तो नकली नोट बना नहीं सकेंगे और इसलिए जो है पैसे की उनकी जरूरत है वो पूरी नहीं हो पाएगी, लिहाजा वो खत्म हो जाएगा। तीसरा जो उन्होंने नोटबंदी के लिए क्या, उन्होंने कहा कि जो जाली नोट हैं वो नोटबंदी के कारण खत्म हो जाएंगे और देश का विकास होगा। अब जरा सा इसको सिलसिलेवार समझ लेते हैं। आपने, हमने सबने देखा कि रातों रात माननीय नरेंद्र मोदी जी ने 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी की घोषणा कर दी। और नोटबंदी की घोषणा के बाद क्या हुआ आप सबको मालूम है। उन्होंने 50 दिन का समय लिया, लेकिन 50 दिन में लगभग 100 से ज्यादा बार उन्होंने नियम बदले। कभी 4000 देंगे बदल के, फिर 4000 को 2000 किया गया, कभी कुछ और कभी कुछ। और इसके साथ साथ में जो लंबी लाइनें लगी, बैंकों के बाहर लगी, आपने सबने देखा, मीडिया ने भी दिखाया कि लगभग 300 लोग उन लंबी लाइनों में लग के मर गए। जिसका मरता है उसी को मालूम है दर्द, जिसका नहीं मरा उसे इसके दुख की पता नहीं है। माननीय मोदी जी को उसके दुख की पता नहीं है, लोगों के दुखों का, दुखों से उनका कोई लेना देना नहीं है। आपने देखा कई तो ऐसे हादसे हुए कि परिवार में शादी होने वाली है और जब पिता ने देखा कि नोटबंदी हो गई, नोट बदल नहीं सकते, कैसे हो, और बहुत कम समय रह गया शादी में, तो नतीजा यह हुआ कि हार्ट अटैक हो गया और मर गया। कुछ ऐसे भी हादसे हुए कि खुद बेटियों ने, जिनकी शादी होने वाली थी, उन्होंने ही आत्महत्या कर ली। लाइन में खड़े खड़े लोग मर गए हैं, लेकिन माननीय मोदी जी को उनकी कोई चिंता नहीं है।
सरकार को, भाजपा सरकार को उनकी कोई चिंता नहीं। जो मर गया सो मर गया, लेकिन जिनके घर उजड़ गए उनके दर्द को कोई दूसरा नहीं जान सकता। अगर हम इंसानियत के नाते उनकी जगह अपने आप को रख के देखें तो हमें उनका दर्द महसूस होगा कि कितना कुछ उन परिवारों ने खो दिया। अब बात करें आतंकवाद की, क्या नोटबंदी के बाद आतंकवाद खत्म हुआ? आपने देखा तब से लेके अब तक लगातार आतंकवाद बढ़ता चला जा रहा है। आतंकवादी गतिविधियां, घटनाएं लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। जो हमारे सैनिक हैं, जो आम जनता है, हर रोज कहीं ना कहीं उनकी मौत हो रही है। और आतंकवादियों का दुस्साहस इतना बढ़ गया है कि जो हमारे आर्मी कैंप्स हैं, जो हमारे सीआरपीएफ के कैंप्स हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस के कैंप्स हैं, उन तक पर घुस के हमला किया जा रहा है। तो दिन प्रतिदिन आतंकवाद और बढ़ता चला जा रहा है। खत्म होने की तो बहुत दूर की बात है, कम भी नहीं हुआ। और जो सैनिक हमारे मर रहे हैं, उन सैनिकों के घरों से पूछो, उनके दिलों से पूछो कि क्या उन्होंने खो दिया। छप्पन इंच का सीना लेने वाले मोदी जी बड़े शान से कहते थे कि एक की जगह दस सिर काट के लाएं, एक भी सिर काट के लेके आए? कुछ भी किया? और रात दिन ये आवाज उठ रही है कि पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए, लेकिन मोदी जी हैं, उनके बर्थडे में तो जाते हैं, उनके जन्मदिन में तो जाते हैं, बीच में से उतर जाते हैं। कहीं जाते जाते प्लेन जो है अपना पाकिस्तान की तरफ मोड़ते हैं, उनको बधाई देते हैं, और वही हमारे घर में हमारे देश के जवानों को घुस के मार रहे हैं। तो आतंकवाद खत्म हुआ? नहीं खत्म हुआ। इसके अलावा अगर हम देखें, भ्रष्टाचार खत्म हुआ, काला धन बाहर आया? न भ्रष्टाचार खत्म हुआ, न काला धन आया। अभी अभी मैं आपको बताऊं, कल ही मैं news में देख रहा था, न्यूज़पेपर में निकला है बाकायदा कि भ्रष्टाचार के मामले में हमारा देश इक्यासी में पायदान पर आ गया है। इक्यासी में यहां तक हमारी हालत हो गई है कि हम हर दिन, हर साल हम लगातार भ्रष्टाचार के गर्त में और गढ़ते चले जा रहे हैं। लगातार हमारी यह हालत है भ्रष्टाचार की। जहां तक काले धन की बात है, तो काला धन कौन सा लाने का वादा किया था मोदी जी ने? काला धन ये नहीं जो यहां पे था, मोदी जी ने तो बड़े खुल के बात कही थी, और मोदी जी के साथ में उनके एक जो दूत थे, या यूं कहूं कि उनके हनुमान थे, बाबा रामदेव, उन्होंने भी खूब खुल के बात करी कि काला धन लाएंगे। वो विदेशों में जो काला धन है उसी के लिए कहा था ना कि विदेशों में जो काला धन है वो इतना है कि हर किसी देशवासी, हर व्यक्ति के खाने खाते में पंद्रह से बीस लाख रुपए तो यूं ही आ जाएंगे, इतना काला धन है। चार साल निकल गए, काला धन आया वो काला धन, यहाँ तक कि उसके विषय में जो लगभग 630 लोगों के नाम सरकार के पास में स्विट्जरलैंड की स्विट्जरलैंड की सरकार ने दिए थे और सरकार के पास थे, वो सुप्रीम कोर्ट तक को नहीं बताए, उन्हें ही गिरफ्तार नहीं कर सके, उन्हीं के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सके। बाकी लाना तो दूर की बात है, लेकिन काला धन यहाँ वाला, तो यहाँ वाला भी काला धन क्या आया? आपने देखा कि जितने पैसे वापस आए, जितना रुपया बैंकों में वापस आया, वो भी सरकार ने जो पहले घोषणा की कि लगभग सवा चौदह लाख करोड़ रुपए मार्केट में हैं, जिसमें हजार और पाँच सौ के नोट हैं, और वापस आ गए पंद्रह लाख करोड़ से भी ज्यादा, मात्र अट्ठाईस हजार करोड़ के लगभग पैसा सरकार बताती है कि नहीं आया। और वो सवा चौदह लाख को संशोधित करके सरकार ने कहा कि नहीं, लगभग सवा पंद्रह लाख करोड़ रुपया मार्केट में है। यह भी पता नहीं है अभी कि कितना पैसा था, लेकिन हर बार ये सारी चीजें बदली और आज तक भी रिजर्व बैंक में उसकी गिनती चल रही है। और यह तो तब है जबकि रिजर्व बैंक में बदलने की तारीख 31 मार्च 2017 तक रखी गई, पर बाद बावजूद उसके भी जो लोग आए जमा करने उनका पैसा ही जमा नहीं किया और अभी भी उसे गिन ही रहे हैं। तो सरकार किस कदर झूठ बोल रही है और अपने दूषित इरादे को पूरा करने के लिए किस तरह से जो संवैधानिक संस्थाएँ हैं रिजर्व बैंक तक का इस्तेमाल सरकार ने किया। अब आ जाएँ जाली नोट। तो जाली नोट आपने देखा होगा कि सरकार के आंकड़े थे कि जिस समय नोटबंदी की गई उस समय तक, सरकारी आंकड़ों की बात कर रहा हूँ मैं, अपनी बात नहीं कर रहा मैं, कि सरकारी आंकड़ों के हिसाब से लगभग 400 करोड़ रुपए के जाली नोट मार्केट में थे। ये सरकारी आंकड़े हैं। और सरकार ने नए नोट बनाने के लिए बनाने के लिए कितना खर्चा किया? बाईस हजार करोड़। तो कौन सा सौदा फायदे का है? वो बाईस हजार करोड़ जो जनता की गाढ़ी कमाई थी, खून पसीने की कमाई थी, वो बाईस हजार करोड़ सिर्फ 400 करोड़ को मार्केट से बाहर निकालने के लिए आपने खर्च कर दिए। और जबकि एक हफ्ते के बाद ही जो 2000 का नोट आपने बनाया, वो 2000 का नोट मार्केट में आ गया, जाली नोट, दुनिया ने देखा सब कुछ, और उसके बाद लगातार मार्केट में है 2000 का नोट, 500 के नोट, ये अब तो 500 के नोट की भी बात आ रही है कि वो भी जाली नोट तैयार हो गया है। तो जब जाली नोट जिसको खत्म करने के लिए आपने सारा का सारा ये षड्यंत्र रचा, वो भी आज मार्केट में है, तो कहाँ से जाली नोट खत्म हुआ? तो सरकार की जितनी भी ये सारी की सारी चीजें थी, काला धन हो, आतंकवाद हो, जाली नोट हो, भ्रष्टाचार हो, चारों के चारों मुद्दे ज्यों की त्यों धरे रह गए। और कह, कहना मैं यही ठीक समझता हूँ कि वो नोटबंदी इस देश का शायद सबसे बड़ा घोटाला जो माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने अपने शासनकाल में किया, लेकिन उसे नाम दिया जनता की भलाई के लिए। और 50 दिन पूरे होने के बाद अगर आप लोगों को याद होता हो, आप जानते हो, इस नोटबंदी के ऊपर 50 दिन के बाद में माननीय नरेंद्र मोदी जी ने एक शब्द भी नहीं बोला। ये उनका ढंग और तरीका है, लूट का तरीका है, और जो लूट आज की तारीख में आपके सामने आ रही है। तो हर चीज नोटबंदी के रूप में जो उन्होंने कही पूरी तरह से फेल रही। तो ऐसे हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं। जरा संभल के रहना साथियों, केवल एक यही बात नहीं है, और भी बहुत सी बातें हैं साथियों। इसके साथ साथ मैं अब जीएसटी की बात करता हूं। जीएसटी को कहा गया है कि जीएसटी कई जो टैक्स थे उनको सबको इकट्ठा करके एक टैक्स कर दिया गया और नारा भी दिया, प्रचार भी किया, बाकायदा इसका जो है विज्ञापन दिया कि कितने ही टैक्सों को खत्म करके एक टैक्स कर दिया गया और एक राष्ट्र एक टैक्स का नारा दिया गया। तो भैया ये जो बाकी के और टैक्स हैं इनका क्या हाल है? उस एक टैक्स जीएसटी के अलावा और भी तो टैक्स लगते हैं। जो ये पेट्रोल पे डीजल पे जो टैक्स लग रहा है ये क्या टैक्स नहीं है? और आपने जीएसटी के दायरे में जो ला रहे हैं आप, तो जीएसटी के दायरे में आपको ये पेट्रोल और डीजल इनको लाने की जरूरत नहीं है क्या? इन्हें क्यों नहीं लेकर आए आप? क्योंकि इनके माध्यम से आप जनता को लूट सकते हैं, देश की भोली भाली जनता का शोषण कर सकते हैं और भ्रष्टाचार आपका पनप सकता है, पनपता रहेगा आपका, आपकी तिजोरियां भरती रहेंगी और लोग भूखमरी के कगार पर आकर खड़े हो गए हैं। जहां तक व्यापारियों की बात है, व्यापारियों की परेशानी आपने देखी है किस हालत में हो गई है व्यापारियों की परेशानी। व्यापारी कह नहीं पा रहा है, लेकिन व्यापार पे बहुत ही इसका विरोधी असर पड़ा है और व्यापार लगभग 40% व्यापार खत्म हो गया। मार्केट में अगर आप जाएं तो व्यापार खत्म हुआ तो रोजगार खत्म हो गए। नोटबंदी और जीएसटी इन दोनों ने मिला के लगभग इस देश में 5 करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया। तो आपने रोजगार देने के लिए, देश की भलाई के लिए ये काम किए ना, ये सारे के सारे आपने सिर्फ दिखावा किया, क्योंकि जैसी आपकी आदत है, और ये सब के सब जनता के लिए अहितकर, हानिकर साबित हुए। आपने जब ये जीएसटी लागू की, जीएसटी से पहले आपने सारा आकलन नहीं किया। आपके पास सरकारी महकमा है, सारे आपके पास में एक से एक एक्सपर्ट है, आप टैक्स एक्सपर्ट हैं, आपके पास में चार्टर्ड अकाउंटेंट है, सबके साथ बैठ के डिस्कस करना चाहिए था सरकार को, लेकिन नहीं किया। आपके पास टेक्निकल एक्सपर्ट हैं, लेकिन आपने नहीं किया। तो जो उसका ढांचा चाहिए था देश की जरूरतों के हिसाब से, वो आपने नहीं किया। लगभग 4 करोड़ लोग जीएसटी के दायरे में आते हैं और आपका जो कंप्यूटर है, आपका जो टेक्निकल सारा इंस्ट्रूमेंट है, उसमें मात्र कितने हैं? स्वीडन की आबादी आज की तारीख में 1 करोड़ भी नहीं है पूरी, लगभग 96 लाख उसकी आबादी है।
हंड्रेड परसेंट वहां पर एजुकेशन है, हंड्रेड परसेंट वहां पर बैंक वगैरह से सबको लोग जुड़े हुए हैं, डिजिटल से पूरे तरह से जुड़े हुए हैं। उस सब के बावजूद भी लगभग 10 से 15 प्रतिशत वहां पर कैश यूज होता है। और वहां पर पर कैपिटा इनकम जो आप देखते हैं कितनी है पता है आपको? वहां पर तीन तीस लाख रुपए से ज्यादा पर कैपिटा इनकम लोगों की है। आप उसकी बात करते हैं, उदाहरण देते हैं, और यहां आपके देश में 40 करोड़ लोग तो ऐसे हैं जिनको दो वक्त की रोटी नहीं मिलती। तीन लाख लोग ऐसे हैं जो हर साल केवल भूख से मर जाते हैं। शिक्षा का हाल आपका इतना बुरा है कि दुनिया की 500 जो टॉप की यूनिवर्सिटियां हैं उनमें आप कहीं नहीं ठहरते, कहीं आपका अस्तित्व उनमें नहीं है। शिक्षा की हालत इतनी बुरी है। सरकारी स्कूलों की शिक्षा जो है उसका आपने भट्टा बैठा दिया, प्राइवेट स्कूल सिर्फ उनको पनपने दे रहे हैं। और शिक्षा भी ऐसी है कि शहर में कुछ है, शहर में भी पब्लिक स्कूल में कुछ, सेंट्रल स्कूल में कुछ, गवर्नमेंट स्कूल में कुछ, कॉर्पोरेशन के स्कूल में कुछ, गांव में कुछ, इस तरह से आपके यहां हाल है। तो इस आधार पर आप करेंगे मोदी जी, मोदी जी जमीन पर रह के काम करें और लोगों से झूठ ना बोल के ईमानदारी से उनके भले के लिए काम करें तो बेहतर होगा। तो मैं तो यही कहूंगा कि इस जीएसटी ने, इस नोटबंदी ने इस देश का बेड़ा गर्क कर दिया और पांच करोड़ लोगों को रोजगार विहीन कर दिया, बेरोजगार कर दिया। तो हमें ऐसी योजना नहीं चाहिए, हमें ऐसे वादे नहीं चाहिए, हमें नेता वो चाहिए, हमें पार्टी वो चाहिए जो ईमानदारी से लोगों की भलाई के लिए, उनके रोजगार के लिए, उनकी शिक्षा के लिए, उनकी सुरक्षा के लिए, उनके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए काम करे।